तो नमस्कार बच्चों, आप देख सकते हो half yearly exam अर्धवार्षिक परीक्षा Mp 2021-2022 कक्षा दसवीं अंग्रेजी विषय 29 नवंबर 2021 को आपका अर्धवार्षिक परीक्षा अंग्रेजी विषय का पेपर है। क्वेश्चन पेपर का संपूर्ण हल आपको दिया जाएगा। पेपर में जो जो प्रश्न आए हैं उनके आपको वीडियो सोल्यूशन इस वीडियो में प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो आप यहाँ देख सकते हो, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि चैप्टर थ्री जो है आपका, chapter three the Two stories about flying, the Two stories about flying मतलब उड़ान के बारे में दो कहानियाँ। Lesson three <coughs> first flight book, first flight, first flight book का लेसन थ्री, इससे इससे जो जो प्रश्न आपकी परीक्षा में आए हैं, है ना, मैं आपको वो सब सारे सारे प्रश्न मैं आपको समझाने वाला हूँ। देखिए बच्चों, अगर मैं आपको एकदम से प्रश्न समझाऊंगा आपको समझ में नहीं आएंगे, उसके लिए आपको पूरी कहानी जानना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम मात्र दो से तीन मिनट में हम पूरी कहानी जान लेते हैं कि कहानी क्या है। आप यहाँ पर देख सकते हो, है ना, एक बहुत अच्छी कहानी आप जान लीजिए स्पीड में, ताकि आपको आंसर क्वेश्चन याद करने में दिक्कत न जाए, है ना, इसलिए आपको कहानी बता रहा हूँ। युवा सीगल पहाड़ के आगे निकले हिस्से के किनारे पर अकेला था। उसके दो भाई और उसकी बहन उसके पहले के दिन उड़े, उड़ जा चुके थे। वह उनके साथ उड़ने में डर गया था, मतलब वो उड़ना चाह रहा था, है ना। किसी तरह जब उसने आल की नोक तक एक छोटी दौड़ लगाई, वह अपने पंखों को फड़फड़ाने की कोशिश की तो वह डर गया। उसके नीचे विस्तारित समुद्र था और नीचे इतना लंबा, मीलों लंबा था। उसे निश्चित रूप से महसूस किया कि उसके पंख उसकी कभी सहायता नहीं करेंगे। उसको अपने पंख पर भरोसा नहीं हुआ, अतः उसने अपना सिर नीचे कर लिया और वापस आले के अंदर छोटे छेद में दौड़ चला गया, जहां रात को वह सोता था। भले ही वापस आले के अंदर एक छोट नीचे छोटे छेद में दौड़ चला, मतलब वो उड़ने का प्रयास कर रहा था, उसके जो पंख थे, लेकिन उसने डर गया कि भैया मेरे पंख मेरे साथ दिए नहीं दिए, इसलिए वो छेद के अंदर चला गया जहाँ वह रात को सोता था। भले ही उसका प्रत्येक भाई और छोटी बहन, जिसके पंख उससे काफ़ी छोटे थे, किनारे ही दौड़ने चले गए, अपने पंख फड़फड़ाए और उड़ गए। उसके जो छोटे भाई बहन थे, है ना, है ना, पक्षी के जो छोटे भाई बहन थे वो उड़ने लग गए, लेकिन उसको डर लग रहा था। पर वह डुबकी लगाने का साहस नहीं जुटा पाया, जो कि उसे इतना दुस्साहस लग रहा था। उसके माता पिता उसके तीखी आवाज़ में उसे बुलाते, फटकारते और उसे उस ओले पर भूखा मरने छोड़ देने की धमकी देते, है ना। यदि वह उड़ेगा नहीं तो वह अपने जीवन को खतरे में देखते हुए वह हिला तक नहीं, ठीक है। पक्षी को मतलब उड़ाने का प्रयास कर रहे हैं ना। अब बात चौबीस घंटे पहले की है, तब से अब तक कोई भी उसके पास नहीं आया। इसके पहले दिन पूरे दिन वह अपने माता पिता और उसके भाई बहन के साथ उड़ता देखता रहा, है ना। सब लोग उड़ रहे थे लेकिन बेचारा वो नहीं उड़ पा रहा था। वे उन्हें उड़ाने उड़ा, उड़ान की कला में पूर्ण करते रहे, उसे हवा की लहरों में हटाने, घूमने और मछली के लिए डुबकी लगाना सिखाते देखता रहा, है ना कि नहीं, वो देखते रहा। उसने वास्तव में अपने बड़े भाई को अपनी पहली हेरिंग मछली को पकड़ते और निगलते देखा था। उसने देखा कि यार कैसे मतलब कि मछली को पकड़ रहा है, है ना, पक्षी की बात है यहाँ पर ना। एक चट्टान पर वह बैठा था, जबकि उसके माता पिता चारों ओर घूमते हुए गर्व से कुकड़ कु, कु, क्या लिखा है? कुड़कुड़ाते फिर रहे थे और पूरी सुबह सारा परिवार पठार कायरता के लिए ताने मार रहा था। मतलब एक पक्षी है, उसका पूरा का पूरा परिवार उड़ रहा था, मछली खा रहे थे पकड़ पकड़ के, लेकिन वो उसको वो उसको डर लग रहा था उड़ने में, वो उड़ नहीं पा रहा था, वो उड़ नहीं पा रहा था। तो आप देख सकते हो, सूर्य अब आसमान में ऊपर चढ़ रहा था, लीज पर चमकता जो दक्षिण की ओर थी, है ना। उसने उसकी गर्मी महसूस की क्योंकि उसने इससे पहले रात में कुछ भी नहीं खाया था, बेचारे ने रात में कुछ भी नहीं खाया। उसने लीच के किनारे की ओर धीमे धीमे कदम बढ़ाए और एक टांग पर खड़ा हो गया। दूसरी टांग दूसरी टांग उसने अपने पंख में छुपा रखी थी। उसने एक आंख बंद की और फिर दूसरी वो सोते होने का बहाना बनाया। फिर भी उसकी ओर किसी ने ध्यान नहीं दिया। सब उसको कायर समझ रहे थे कि ये उड़ नहीं सकता करके। उसने अपने हो भाइयों और बहन को पठार पर लेटे हुए अपने सिरों को गर्दन में छिपाया था। उसके उसके पिता उसको सफ़ेद पीठ पंखों को संवार रहे थे। केवल उसकी माँ उसकी ओर देख रही थी। वह पठार के थोड़ी सी ऊंची भूमि पर खड़ी थी। उसका सफ़ेद सीना उभरा हुआ था। बार बार वह मछली का एक टुकड़ा चीरती जो उसके पैरों के नीचे था और चट्टान से अपनी दोनों साइडों को रगड़ती थी। भोजन को देखकर वह पागल हो रहा था। कैसे वह भोजन को इस तरह चीरना पसंद करता था। वह मछली देख करके ललायत हो रहा था कि काश मुझे मछली खाने के लिए मिल जाती, लेकिन बेचारा उड़ नहीं पा रहा था, शिकार नहीं कर रहा पा रहा था, है ना, इसलिए वो ललायत हो रहा था, है ना। इसके बाद देखिए, गा गा गा, वह चीखा, गा करके वह चीखा। उसकी माँ ने कुछ खाने कुछ खाना लाने को कहा। गा कोल आ, वह उप उपहासपूर्वक चीखी, है ना। अब बच्चा चीखा गा गा गा, उसकी अम्मा बोली गा गो गा, है ना, मतलब उसको मजाक बनाई उसने, है ना। किंतु वह उसे शोकाकुल रूप से पुकार पुकार रहा था और एक एक मिनट के बाद उसने एक आनंदपूर्ण आनंदपूर्ण चीख निकाली। उसकी माँ ने मछली का एक टुकड़ा लिया और उसके साथ उड़कर आने लगी। वह उत्सुकता से झुका अपने पैरों से चट्टान से उछलते और उसके माँ के पास जाने की कोशिश की, जबकि वह उसकी ओर आ रही थी। किंतु जब उस उसके जब किंतु जब उसके बिल्कुल सामने थी तो वह रुक गई। उसके पंख गतिहीन हो गए। उसकी चोंच में मछली का टुकड़ा उसकी चोंच में पहुंच रहा था। उसने एक क्षण आश्चर्य में इंतजार किया, ये सोचते कि वह उसके पास क्यों नहीं आ जाती, और वह भूख से पागल हो, होने लगा और मछली की ओर गोता लगाया और बड़ी जोर से वह चीखा बाहर की ओर और नीचे की ओर गिर पड़ा। मतलब कि वो उसकी मम्मी ने उसको उसको टुंगाई और टुंगाते हुए मतलब कि उसको लेकर के आई और वो नीचे गिर गया, पक्षी पक्षी नीचे गिर गया, है ना, ठीक है, नीचे गिर गया और चिल्लाने लगा, ठीक है, नीचे की ओर शून्य पड़ गया। किंतु ये सिर्फ क्षण भर का था। अगले क्षण उसने महसूस किया कि उसके पंख आगे की ओर फैल गए हैं, उसके पंख आगे फैल गए हैं। हवा उसके सीने के पंखों से झपटी और फिर उसने पेट और पंखों को गिर गिर नहीं रहा था। वह धीमे धीमे नीचे की ओर बाहर की ओर उड़ रहा था और वो उड़ने लगा। <laughs> मतलब कि उसकी मम्मी ने उसको पहाड़ से नीचे गिरा दी तो वो उड़ने लगा।
उसे थोड़े चक्कर से आए, फिर उसने अपने पंख फड़फड़ाए और ऊपर की ओर उठा। गा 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 कुल गा। उसकी माँ उसके पीछे झपटा मारा, उसके पंख को जोर से आवाज़ कर रहे थे। फिर उसने फिर चिल्लाकर उत्तर दिया। फिर उसके पिता उसके ऊपर किलोले किलोल करते उड़े। उसने अपने दोनों भाई और बहनों उसके चारों ओर उड़ते चाप बनाते, आशा रखते और गोते लगाते देखा, मतलब वो उड़ना सीख गया। तो ये होता है बच्चों की हमारे मन में क्या होता है, डर होता है कि यार पेपर कैसा आएगा कैसा नहीं आएगा। आप पढ़ाई करो, आप मेहनत करो, आप उससे लड़ो, है ना, आप अपने आप मतलब कि क्लास के टॉपर बन जाओगे, है ना। आप डर, आप डरो मत कि यार क्या होगा, मैं नीचे नहीं गिर जाऊंगा, ये नहीं, ये तो डरो मत, बल्कि ये बनाओ कि मुझे क्लास में फर्स्ट आना है, मुझे पढ़ाई करना पड़ेगा, चाहे मुझे आठ घंटे पढ़ना पड़े मैं आठ घंटे पढ़ाई करूँगा, दस घंटे पढ़ना पड़े मैं दस घंटे पढ़ाई करूँगा, लेकिन टॉपर बन के दिखाऊंगा, ठीक है। तब वह पूरी तरह से भूल गया कि वह हमेशा उड़ने में सक्षम नहीं था और उसने खुद को गोता लगाने और ऊंची उड़ान भरने, है ना, और कर्कश छींकने की प्रशंसा की। अब वह समुद्र के पास था, सीधे उसकी ओर उड़ते समुद्र के ऊपर सीधे सामना करता हुआ था। उसने अपने नीचे हरा समुद्र देखा, उसके ऊपर छोटी चोटियां हिल डुल रही थी। देखिए, उसके माता पिता, भाई और बहन उसके आगे हरे फर्श पर उससे पहुंच चुके थे। वे उसको इशारा कर रहे थे, उसे तीखी आवाज़ में पुकार रहे थे और फिर उसने आया और आकर के उसने मतलब कि एक डॉल्फिन के टुकड़े मतलब खा गया उसने, है ना, ठीक है। तो मतलब देखो वो कितना डर रहा था वो, है ना, कि नहीं यार क्या होगा क्या नहीं होगा, मैं गिर ना जाऊँ करके, लेकिन उसकी मम्मी ने उसको हिसाब से लेकर के आई और पहाड़ से नीचे गिरा दी, वो अपने आप उड़ने लगा। तो ऐसे ही होता है, जब कभी हम पहली बार बाइक चलाना सीखते हैं, साइकिल चलाना सीखते हैं, तो हमको भी बहुत हिम्मत करना पड़ता है, तब हम जा कर के सीख पाते हैं। तो चलिए बच्चों, इसके जो प्रश्न पेपर में आए हैं वो प्रश्न यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। तो बच्चों पहला प्रश्न इसका पेपर में आया है, ये प्रश्न का उत्तर आपको याद करना है, आप देख सकते हो। Why was the young seagull afraid to fly? Why यानी क्यों, वाज यानी था, यंग मतलब जवान, शीगुल, शीगुल जो पक्षी था, सीगल पक्षी है ना, सीगल पक्षी, अफ्रेड यानी अफ्रेड का मतलब डर रहा था, टू फ्लाई यानी उड़ने के लिए। सीगल पक्षी, सीगल पक्षी उड़ने से, उड़ान भरने से क्यों डर रहा था? डू यू थिंक, क्या आप सोचते हो ऑल यंग बर्ड्स, जितने भी जवान पक्षी होते हैं, afraid to make their first fly, पहली उड़ान भरने में उनको डर लगता है। You are some birds more, है ना, टिमिड देन अदर्स, है ना। तो आप देखिए वो क्यों डर रहा था, है ना, यंग जो सीगुल था वो क्यों डर रहा था पहली उड़ान भरने के लिए। तो आप देख, पहले इसका हिंदी अनुवाद पढ़िए फिर अंग्रेजी पढ़िए। युवा सीगल उड़ने से डर रहा था क्योंकि वह उसकी पहली उड़ान थी, वो उसकी पहली उड़ान थी, इसीलिए मतलब वो उसे डर रहा था। यह सर्वविदित तथ्य है कि कुछ भी पहली बार करना चुनौतीपूर्ण होता है। जब कभी भी आप पहली बार मतलब चुनौतीपूर्ण होता है, आप जब कभी पहली बार कोई काम करते हो, इसलिए सभी युवा पक्षी अपनी पहली उड़ान भरने समय डरते होंगे। इसी तरह मनुष्य के बच्चे भी अपना पहला कदम रखना चुनौतीपूर्ण लगता है, लेकिन जब आप एक बार पहली बार आप किसी काम को कर डालते हो तो उसके बाद दूसरी बार आपके लिए करना बहुत आसान हो जाता है। तो आप देख सकते हो, The young seagull was afraid to fly. The young seagull मतलब यंग सीगुल पक्षी, वाज यानी था, अफ्रेड यानी डरा हुआ था, टू फ्लाई यानी उड़ने के लिए, बिकॉज यानी क्योंकि, it was its first flight, क्योंकि यह उसकी पहली उड़ान थी, पहली उड़ान भरने में डर लगता है। Because it was its first flight, ये उसकी पहली उड़ान थी इसलिए और पहली उड़ान भरने में डर लगता है। It is a well known fact that, it यानी यह, इज यानी है, वेल यानी बहुत अच्छा फैक्ट है कि doing something for first time is challenging. जब कभी भी हम कोई भी काम फर्स्ट टाइम करते, पहली बार करते हैं, तो ये हमारे लिए बहुत चैलेंजिंग होता है और चुनौती, चुनौती से पूर्ण होता है। देयरफॉर इसीलिए ऑल यंग बर्ड्स, सारे के सारे जवान पक्षी, मस्ट बी अफ्रेड, डरे हुए होते हैं, to make their first flight. Make यानी बनाने के लिए, देयर उनकी फर्स्ट फ्लाइट, अपनी पहली उड़ान भरने के लिए बहुत डरे हुए होते हैं। सिमिलरली इसी प्रकार ए ह्यूमन बेबी, ह्यूमन मतलब मानव का बेबी यानी बच्चा, वुड आल्सो फाइंड, वह भी खोजता है, इट ए चैलेंज, उसको भी चुनौतीपूर्ण लगता है, to take its first step. जब वह फर्स्ट स्टेप लेता है, जब मानव का बच्चा जब पहला कदम रखता है ज़मीन पर, तो उसको भी डर लगता है कि कहीं मेरा पैर मेरा साथ दिया नहीं दिया, मैं गिर तो नहीं जाऊंगा। जब मैं पहली बार पुशअप्स लगाता था बच्चों तो मुझे भी डर लगता था, लेकिन अब मैं सौ सौ पुशअप्स लगाता हूँ। ठीक है, तो इसी प्रकार आप डरिए मत, डर के आगे जीत है, उस चुनौती को पार कीजिए, है ना, रिस्क लीजिए, उस चुनौती को पार कीजिए, तभी आपको सफलता मिलेगी। और रिस्क उतनी ही लीजिए जितनी ले सकते हो, तो आप पहाड़ से मत कूद जाना, नहीं तो आपको मुंह फूट जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यह, ये आपका क्वेश्चन आपको याद करना है बच्चों। इसके बाद ना आपको पेपर में क्वेश्चन और आया है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो, ये भी आपको याद करना है। दूसरा क्वेश्चन भी पेपर में आया है। The sights of the food maddened him. The sights, sights यानी नज़ारा, ऑफ यानी का, फूड यानी भोजन का, मेडेन हिम, उसको पागल कर दिया था। भोजन के नज़ारे ने उसे पागल कर दिया था। जब उसको भूख लगी थी तो वो बार बार खाने को देख रहा था, मुझे मिल जाए, मुझे मछली मिल जाए खाने के लिए <laughs> मिल जाए, तो वो नज़ारा ने उसको पागल कर दिया था। व्हाट डज दिस सजेस्ट, ये इससे क्या पता चलता है? युवा सीगल आखिरकार उड़ान भरने के लिए किसने मजबूर किया? What compelled the young seagull to finally flying, मतलब जो युवा सीगुल था उसको उड़ान भरने के लिए आखिर किसने मजबूर किया? तो आप देख सकते हो, the young seagull was very hungry. Young seagull जो था वो बहुत ज़्यादा, वाज यानी था, वेरी यानी बहुत ज़्यादा, हंग्री यानी भूखा था, उसको बहुत ज़्यादा भूख लगी थी, उसको बहुत ज़्यादा भूख लगी थी। Its hunger only इंटेफिश्ड, उसकी जो भूख थी, है ना, इट्स हंगर मतलब उसकी भूख, है ना, इंटे इंटेंस फील्ड मतलब और ज़्यादा बढ़ गई थी। वेन यानी जब इट सा उसने देखा, इट्स यानी उसकी मदर यानी मम्मी, टीयरिंग मतलब चीर रही थी, at a piece of fish मछली के एक टुकड़े को अपने पंजों के नाखून से चीर रही थी, और चीर करके जब वो उसको खा रही थी तो उसकी भूख और बढ़ गई। इट क्राइड टू हर, वह उसके लिए रोने लगा, है ना, बेगिंग मतलब भीख मांगने लगा, her to get some food के उसको कुछ खाना दे दो, मुझे खाना दे दो, भूख लगी। When its mother come towards it, जैसे उसकी मम्मी उस टुकड़े को लेकर के आई, it screamed with joy, it screamed तो वह खुशी की संभावना से चिल्लाने लगा, <laughs> खाना खाना, आ आ खाना खाना, ओ ओ खाना खाना, ओ चिल्लाने लगा ना, ठीक है। एंड एंटिसिपेशन और और मांगने लगा कि मुझे दो दो, बट किंतु शी स्टॉप्ड मिडवे, उसकी मम्मी आधे रास्ते में ही रुक गई। इट वंडर्ड, ये बहुत ही चमत्कार था, उसको आश्चर्य हुआ कि उसकी मम्मी उसके पास आकर के उसकी चोंच में खाना क्यों नहीं डाल देती है। Why she did not come nearer, उसकी मम्मी उसके पास क्यों नहीं आती है। Not being able to resist और कंट्रोल इट्स हंगर, क्योंकि उससे उसकी भूख कंट्रोल नहीं हो रही थी। It divide at the food in its mother beak, है ना, और वे, है ना, और क्या हुआ, उसने माँ की चोंच से खाना खाने के लिए इट डिवाइड द फूड, है ना, इन इट्स मदर बीक, उसकी मम्मी की जो चोंच थी उससे खाना लेने के लिए वो आगे बढ़ा। At the moment his hunger overpowered his fear, उसकी जो भूख थी, उस इट्स हिज हंगर मतलब उसकी जो भूख थी, उसके जो डर था उड़ने का, उससे ज़्यादा हो गई। इट वाज हंगर, और वे हंगर हो गया, उसकी भूख बहुत ज़्यादा बढ़ गई और कम्प्लीटली टू, और जैसी वो आगे बढ़ते गया बढ़ते गया, उसकी मम्मी ऊपर हवा में थी और वह जैसी वो चट्टान थी, चट्टान से आगे बढ़ा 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 और वो उछल के छलांग लगा दिया उसकी मम्मी से भोजन को लेने के लिए, और उसकी मम्मी से उसको भोजन जो और उस, और वो चट्टान से नीचे गिर गया, और जैसे वो चट्टान से नीचे गिरा तो उसने पंख फड़फड़ाए और वो उड़ना सीख गया, है ना, उड़ना सीख गया वो, ठीक है, ये होता है। तो बच्चों इस चैप्टर से ना आपको ये दो ही याद करना है, बाकी वाला चैप्टर भी इसी चैप्टर का एक अंग है, काला हवाई जहाज, इसको पढ़ाऊंगा, आप दो याद कर लीजिए, है ना। बाकी पेपर में अगर और देखिए, बाकी बच्चों पेपर में अगर मान चलो कोई अदर आंसर क्वेश्चंस आ गए जो मैंने आपको पढ़ाया, अगर वो नहीं आया, क्योंकि मुझे भी कंफर्म नहीं जो पेपर मुझे मिला वो असली है कि नहीं है, मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन मुझे असली लग रहा है, 95% चांस है कि पेपर असली है। और मान चलो कि वो पेपर नकली निकला और मान चलो कि पेपर में ये क्वेश्चन नहीं आए, तो आप क्या करोगे बच्चों, इसके आप, आपने इसका आंसर याद कर लिए और आपने वाला आंसर भी याद कर लिए, इन दोनों को मिक्स करके आप, है ना, उस क्वेश्चन में लिख करके जाना। जहाँ कहीं पर भी आप देखोगे यार कि सीगुल की बात हो रही है, सीगुल वाला क्वेश्चन आया है, तो सीगुल वाले क्वेश्चन में आप ये वाला आंसर और ये वाला आंसर मिक्स करके आप उसको लिख करके आ जाना, है ना, आपको नंबर जरूर मिल जाएंगे, है ना कि नहीं। दोनों को आप मिला करके आप लिख देना, है ना। हाँ बस, लेकिन सीगुल वाला पार्ट का आएगा तो सीगुल वाले पार्ट के आंसर ही आपको लिखना है, ठीक है। आप हर, मैं तो बोल रहा हूँ हर चैप्टर में दो से तीन क्वेश्चन याद करो सबसे पहले, और पेपर में कोई भी प्रश्न आए आपको आंसर उन्हीं के लिख करके आना है जो आपने याद करके गए हो, ठीक है। क्वेश्चन कुछ भी आए आपको आंसर वही लिखना है, क्योंकि समय नहीं है ना यार, अब तैयारी अपन को कम समय में करना है, तो इसके लिए दो क्वेश्चन मेरे हिसाब से पर्याप्त है। बाकी आपको लगता है तो फिर आप उसको बाद लास्ट में आप याद कर लेना। अब बच्चों आपका अगला चैप्टर है the black aeroplane. The black aeroplane, इसके लेखक का नाम the black यानी काला एरोप्लेन मतलब हवाई जहाज। ये एक मोटिवेशनल स्टोरी बच्चों, है ना, है ना, फ्रेडरिक, है ना, इसको पढ़ करके आपको ना बहुत साहस मिलेगा, आपके अंदर एक जोश आएगा कि यार जब वो, वो उड़ सकता है तो मैं भी उड़ सकता हूँ। तो काला हवाई जहाज वाला पार्ट, इसके आंसर क्वेश्चन बच्चों आपको तभी बनेंगे। पहले आप इसकी हिंदी में कहानी समझ लीजिए, आपको अगर हिंदी में कहानी पता रहेगी तो बच्चों आपको उसका बेनिफिट ये मिलेगा, है ना बच्चों। तो बच्चों इसका वीडियो ना मैं आपको अगली वीडियो में लाऊंगा, नहीं यार इसमें मैं आपको पढ़ा देता हूँ, चैप्टर खत्म कर देते हैं ना, देखिए ना। तो चलिए इसको हम पढ़ेंगे यहाँ पर। चंद्रमा पूर्व में ऊपर चढ़ रहा था, जो चंद्रमा था वो ऊपर की ओर चढ़ रहा था मेरे पीछे, और सितारे मेरे ऊपर आकाश में साफ चमक रहे थे। किसी आदमी की कहानी है। आकाश में एक भी बादल नहीं था। मैं सोते हुए ग्रामीण इलाकों के ऊपर अकेला रहकर खुश था, मतलब वो हवाई जहाज में उड़ रहा था। मैं अपने पुराने डकोटा हवाई जहाज में फ्रांस के ऊपर था, फ्रांस के ऊपर डकोटा हवाई जहाज में था। मैं इंग्लैंड वापस जा रहा था, हवाई जहाज में बैठ करके वो इंग्लैंड वापस जा रहा था। मैं अपने अवकाश के बारे में सोच रहा था और मैं अपने परिवार के साथ होने की प्रतीक्षा कर रहा था कि मैं कब घर पहुंचूं और अपने परिवार से मिलूं। मैंने अपनी घड़ी देखी, सुबह एक बजकर तीस मिनट थे, सुबह के एक बजकर तीस मिनट थे। अब ठीक है, अब देखिए, मुझे शीघ्र ही पेरिस कंट्रोल को कॉल करना चाहिए था। मैंने सोचा, एक आदमी बता रहा है हवाई जहाज में बैठा हुआ, मैंने सोचा जब मैंने हवाई जहाज की नोक से नीचे देखा तो मुझे सामने विशाल शहर के लाइट्स दिखे। मैंने रेडियो को स्विच ऑन किया और कहा, पेरिस कंट्रोल डकोटा डीएस, क्या आप मुझे सुन पा रहे हो? मैं अपने रास्ते में इंग्लैंड जा रहा हूँ, ओवर।
मैं अपने रास्ते में इंग्लैंड जा रहा हूँ, ओवर। ठीक है। रेडियो की आवाज़ ने मुझे तत्काल जवाब दिया, मैं तुम्हें सुन पा रहा हूँ, तुम्हें अब 12 डिग्री पश्चिम में मुड़ना होगा, D S eight eight over. मतलब उसको सिग्नल मिला कि तुम मुड़ जाओ करके। मैंने अपने नक्शे और कंपास को चेक किया, मेरे दूसरे अंतिम ईंधन के टैंक पर स्विच ओवर किया और डकोटा को बाहर डिग्री पश्चिम पर मोड़ा, इंग्लैंड की तरफ, इंग्लैंड की तरफ मुड़ गया। मैं समय पर अपने सुबह के नाश्ते पर होऊँगा, मैंने सोचा। एक अच्छा बड़ा अंग्रेजी नाश्ता, हर चीज़ ठीक चल रही थी, एक सरल सी उड़ान थी। ठीक है, अब अच्छा वो उड़ रहा था हवाई जहाज में ना। पेरिस मेरे पीछे 150 किलोमीटर छूट गया था जब मैंने बादल देखे, तूफानी बादल, वे बड़े बड़े तूफानी बादल थे। और पत्ता जब पानी गिरता तो भैया गांड फट, वो मतलब इंसान की फट, मतलब वो इंसान डर जाता है, है ना। विशाल आकार के थे वे, आकाश में मेरे सामने खड़े कीले काले पहाड़ों की तरह लग रहे थे कि आसमान में काले काले पहाड़ खड़े हैं। मैं मैं जानता था कि मैं उनके ऊपर नहीं उड़ सकता था और मेरे पास उत्तर या दक्षिण की ओर उड़ने लायक ईंधन भी नहीं था कि मैं अपने डिसाइड चेंज कर लूँगा तो मेरा फ्यूल ख़त्म हो जाएगा, मेरा ईंधन ख़त्म हो जाएगा, मुझे वापस पेरिस जाना होगा। मैंने सोचा, किंतु मैं तो घर जाना चाहता था, मैं वह नाश्ता अवश्य करना चाहता था। तो उसने सोचा कि मैं वापस नहीं जाऊंगा, मैं खतरा मोल लूँगा। मैंने सोचा और मैंने सीधे पुराने डकोटा जो जहाज था उसको सीधे तूफान में घुसा दिया, तूफानी बादल में, बादल के अंदर चला गया भैया हवाई जहाज लेकर के। कल्पना करो कि तुम बादल के अंदर घुस गए हो, है ना। बादलों के अंदर हर चीज अचानक काली थी। हवाई जहाज के बाहर कुछ भी देखना असंभव था, कुछ भी नहीं दिख रहा था। पुराना हवाई जहाज हवा में कूदा और तुड़ा मुड़ा। हवा इतनी स्पीड से चली कि वो तुड़ गया और मुड़ गया। मैंने दिशा सूचक यंत्र की ओर देखा, मैं अपनी आंखों पर विश्वास नहीं कर सकता था। वह पेच गोल गोल घूम रहा था, वह मृत हो चुका था, वह काम नहीं कर रहा था। जो कंपास होता है वो तक काम नहीं कर रहा था। एरोप्लेन कई बार पलटी खा गया हवाई में। अन्य यंत्र भी अचानक मृत हो गए। मैंने रेडियो पर कोशिश की, इन्हें बड़ी सी रिस्क ले लिए। पेरिस कंट्रोल, पेरिस कंट्रोल, क्या तुम मुझे सुन पा रहे हो? कोई जवाब नहीं आया क्योंकि रेडियो भी मृत हो गया था, खराब हो गया था। मेरे पास रेडियो नहीं था, दिशा सूचक यंत्र नहीं था। मैं यह नहीं जान पा रहा था कि मैं कहाँ हूँ। मैं तूफान में खो गया। फिर मुझे काले बादलों में बिल्कुल मेरे पास दूसरा जहाज़ देखा। उसने देखा कि उसके पास काले बादलों में दूसरा जहाज़ भी है। उसके पंखों पर कोई लाइट नहीं था, किंतु मैं उसे मेरे मैं उसे मेरे पास तूफान में उड़ते देख सकता था। मैंने उसके पायलट का चेहरा भी देखा। मैं एक दू, मैं एक दूसरे मनुष्य को देखकर खुश था। उसने अपना एक हाथ उठाया, उसने अपना एक हाथ उठाया और उसे हिलाया। मेरे पीछे आओ, वह कह रहा था, मेरे पीछे आओ, वो आदमी कह रहा था। वह जानता है कि मैं गुम हो गया हूँ। मैंने सोचा वह मेरी मदद करने की कोशिश कर रहा है। उसने अपना जहाज़ धीमे धीमे मेरे डकोटा के सामने उत्तर की ओर मोड़ा ताकि मैं उसके पीछे चलना आसान हो जाए। मैं उसके पीछे जाते हुए एक आज्ञाकारी बालक की तरह प्रसन्न उसके पीछे पीछे जाने लगा। आधा घंटे बाद भी अजीब काला हवाई जहाज़ बादलों में मेरे सामने आया। अब पुराने डकोटा के अंतिम ईंधन टैंक में पाँच या दस मिनट उड़ने के लिए बस पेट्रोल था। फिर मैं काफ़ी डरने लगा, किंतु वह नीचे जाने लगा और मैं तूफान में उसका पीछा किया। अचानक मैं बादलों से बाहर आया और दो लंबी सीधी लाइन मेरे सामने थी। वह रनवे था, है ना। बादल से एकदम से वो बाहर आ गया, रनवे था, मतलब ज़मीन थी। एक एयरपोर्ट में मैं सुरक्षित था। मैंने काले हवाई जहाज़ में मेरे मित्र को देखा जो मेरे लिए सिर मोड़ा, किंतु आकाश खाली था, वहाँ कुछ भी ना था। काला जहाज़ जा चुका था, मैं उसे नहीं देख पा रहा था। मतलब कि जिस आदमी और जिस जहाज़ ने काले बादल के अंदर उसकी हेल्प किया, वो भूत था या फिर वो था ही नहीं, वो था ही नहीं, क्योंकि वो बादल से निकल गया और वो ज़मीन पर लैंड हो गया उसका जहाज़, और उसने फिर उसको हवाई जहाज़ दिखा ही नहीं ना। तो किसने हेल्प किया? भगवान ने हेल्प किया। किसने हेल्प किया? ठीक है। अब देखिए, मैं भूमि पर उतरा और मैंने पुराने डकोटा से कंट्रोल टावर की ओर चलने में दुखी नहीं था। मैं गया कंट्रोल सेंटर में, स्त्री से पूछा कि मैं कहाँ हूँ और दूसरा पायलट कहाँ है। मैं उसे धन्यवाद करना चाहता हूँ। उसने मुझे अजीब तरह देखा और फिर हंसी। ठीक है, हंसी। दूसरा जहाज इस तूफान में ऊपर, आज कोई अन्य जहाज रात में उड़ा ही नहीं, केवल सिर्फ तुम्हारा जहाज था जिसे मैं रडार पर देख रही थी। मतलब वहाँ पर कोई दूसरा जहाज था ही नहीं। तो फिर किसने मुझे सुरक्षित यहाँ तक लाने में सहायता की, जबकि मेरे पास न दिशा सूचक यंत्र था, न रेडियो था और मेरे टैंक में भी ईंधन नहीं था। फिर काले जहाज में जो तूफान में बिना प्रकाश के पायलट कौन था? तो कौन था भैया वो, किसने उसकी हेल्प करा? है ना, जानने लायक बात है, किसने उसकी हेल्प करा, कौन सा जहाज ने उसकी हेल्प कर दिया। मतलब कि तुम मुसीबत में पड़े और कोई एक अनजान शक्ति आई और तुम्हारी उसने हेल्प कर दी और गायब हो गई। <coughs> मतलब भगवान ने उसकी हेल्प करे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन बच्चों उसका पेपर में आएगा, है ना। I will take the risk, what is the risk? Risk क्या होती है, जोखिम उठाना क्या होता है। Why does the narrator take it, और नरेटर मतलब लेखक ने जोखिम क्यों उठाया।
ठीक है, I will risk मतलब मैं जोखिम लूँगा, I will take the risk मतलब मैं जोखिम लूँगा। जोखिम क्या है, कथाकार इसे क्यों लेता है? I will take the risk, है ना, ये देखिए ये लिखा है ना, I will take the risk, मैं रिस्क लूँगा। What is the risk, risk क्या होती है? Why does the narrator take, और नरेटर जो लेखक है वो रिस्क क्यों लेता है? तो इसका उत्तर जानेंगे बच्चों हम। देखिए इसका उत्तर समझ लीजिए। द रिस्क यानी जोखिम बाज देना था to fly through the black storm clouds. Risk थी फ्लाई यानी उड़ान भरना, ब्लैक यानी काले, स्ट्रोम यानी तूफानी, क्लाउड्स यानी बादलों के बीच, काले तूफानी बादलों के बीच में उड़ान भरना बहुत बड़ी रिस्क होती है। द नरेटर टुक, जब जैसे ही लेखक ने उसको देखा और वहाँ पर उसको रिस्क लगी, because his home was breaking him, उसने देखा कि भैया उसका जो घर है उसको बुला रहा है, उसका जो होम है वो उसको बुला रहा है। कई बार अपन भी गाड़ी चलाते हैं ना, है ना कि नहीं, तो बुला रहा है। He was dreaming of his holiday, he यानी वह, वाज यानी था, ड्रीमिंग यानी ड्रीम लेना चाह रहा था, ऑफ हिज हॉलीडे उसकी छुट्टी का आनंद लेना चाह रहा था, and looking forward to with his family, और वह अपनी फैमिली के साथ घूमना जाना चाह रहा था, आनंद लेने जाना चाह रहा था। ठीक है, तो इसीलिए उसने रिस्क लेने का निश्चय किया कि भैया जोखिम काले तूफानी बादलों के बीच उड़ान भरने का था। कथाकार ने जोखिम उठाया क्योंकि उसका घर उसको बुला रहा था। वह अपनी छुट्टियों के सपने देख रहा था और उसने अपने परिवार के साथ होने की राह दिखा रहा था। ठीक है, तो उसको आप याद कर लीजिए। अगला, अब देखिए अगला क्वेश्चन बच्चों, है ना, अगला क्वेश्चन इसको भी आपको याद करना है। देखिए डिस्क्राइब का मतलब होता है वर्णन कीजिए। द नरेटर्स, नरेटर्स का मतलब होता है कथाकार के एक्सपीरियंस यानी अनुभव का वर्णन कीजिए। As he flew the aeroplane, जब उसने एरोप्लेन उड़ाया, इनटू द स्टॉर्म, स्टॉर्म का मतलब होता है तूफान के बीच में जब उसने एरोप्लेन उड़ाया। कथाकार के अनुभव का वर्णन करें जब उसने हवाई जहाज तूफान में उड़ाया, है ना, तो तब क्या हुआ, तूफान में उड़ाया तो क्या हुआ, तो आप देख सकते हो। As the narrator flew into storm, as यानी जब, नरेटर यानी कथाकार, फ्लू यानी उड़ा, इनटू यानी में, स्टॉर्म यानी तूफान में, जब इसी वो घुसा तूफान के अंदर, एवरीथिंग यानी सब कुछ, वेंट यानी हो चुका था, ब्लैक यानी काला।
It was impossible, it यानी यह, वाज यानी था, इम्पॉसिबल मतलब असंभव, to see anything outside the plane, plane के बाहर कुछ भी देखना असंभव था। The plane jumped and twisted in the air, जो हवाई जहाज था वह कूद गया था, मतलब उल्टी पुल्टी हो गया था, जम्प्ड हो गया था, और ट्विस्ड मतलब कि घूम गया था, है ना, घूम गया था, उछल रहा था और घूम रहा था गोल गोल हवा में। हिज कंपास, उसका जो कंपास होता है दिशा सूचक यंत्र, जो इतनी डब्बी रहती है ना, वो भी पूरी तरह घूम करके टूट गई थी, turning around. The other instruments, और जो अदर इंस्ट्रूमेंट्स थे इंक्लूडिंग जैसे कि रेडियो, वाज आल्सो डेड, वह भी मृत हो चुका था। सडनली, अचानक, ही सा, उसने देखा अनदर एरोप्लेन, कोई दूसरा हवाई जहाज, एंड इट्स पायलट, और उसका जो पायलट था, वेव्ड एट हिम, उसको हाथ दे रहा था, आस्किंग हिम, उससे कह रहा था कि उसका पीछा करे। He was glad to find a helper, उसने देखा कि एक आदमी मेरी हेल्प कर रहा है। He was using his last fuel tank, उसके पास भी टैंक, फ्यूल का टैंक नहीं बचा था। And there was only enough fuel to fly five और टेन मिनट्स, सिर्फ पाँच से दस मिनट उड़ान भरने के लिए उसके पास फ्यूल था। Then the other plane started to go down and he followed, जैसे ही उसने दूसरे हवाई जहाज का पीछा किया और उसके पीछे पीछे फॉलो किया, ही suddenly came out the cloud, वो तुरंत बादलों से बाहर निकल आया और उसने देखा कि उसके सामने एक रनवे है जहाँ पर हवाई जहाज उतरता है, on which he landed his plane safely, और उसने वहाँ पर उसने उसके प्लेन को उसने सावधानी पूर्वक उसने उसको उतार दिया। ठीक है, तो बच्चों आप ये दो क्वेश्चन याद कर लीजिए, है ना, ये दो क्वेश्चन आप याद कर लीजिए, बस इतना आपको याद करना है। बाकी आप चाहो तो आप बाकी अन्य क्वेश्चन भी आप याद कर सकते हो। बच्चों आज की वीडियो में इतने, वीडियो आपको कैसा लगा? धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।